हेलो गाइज, वेलकम टू टो टोपर फो अनिक्स दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं UP पुलिस की नई वेकैंसी के बारे में आप सभी को पता है दोस्तो 22,000 की नई वेकैंसी UP पुलिस की आईगी और दोस्तो आप उस बेकेंसी का बेट कर रहे हैं या आप उस बेकेंसी के तयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो दोस्तो आप सभी को पूरी डिटेल के साथ बनाई जा रही है जिसमें दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर आपकी जो ये बामन हजार की बेकैंसी है वो कब तक आजाईगी और उसमें कितने बेकैंसी आईगी सिविल की बेकैंसी कितनी होगी पीएसी की बेकैंसी कितनी होगी और उसमें गल्सकी कितनी बेकेंसियां आने वाली है आज ये वीडियो दोस्तो पूरी डिटेल के साथ आप सभी को प्रोवाइट कराई जा रही है तो ये वीडियो दोस्तो आप सभी के लिए most important होने वाली है चलिए दोस्तो वीडियो को पसंद आए तो लाइक और सेर जरूर कर देना साथ ही दोस्तो टोपर फनिक्स यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना तो गाइस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में एक वीडियो मिलेगी यूपी पुलिस की तयारी कैसे करें आप सभी को दोस्तो वीडियो जरूर देखनी है गाइस आज इस वाली वीडियो में हम दो टोपिको को एक साथ लेकर चलेंगे पहले मैं आपको बता हूँगा कि अभी इससे पहले जो बेकेंसी हुई थी उन्चास पान्सो अर्सट उसमें कितनी बेकेंसी किन पदो पर थी सिबिल के कितने थे पीएसी के कितने थे और रिजर वेसन कितना था और आपकी बामन हजार में कितनी संख्यार रहने वाली है तो चलिया दोस्तो हम उन्चास पान्सो अर्सट को रिलेटिट करता हुए आपकी 52,000 की बेकैंसी के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो ये टेविल आपको दीख रही होगी ये टेविल है 49,568 की जो बेकैंसी थी उसके बारे में कितनी पोश्ट किसकी थी तो यहाँ पर दोस्तो आपको दीख रहा होगा 49,568 टोटल बेकैंसी थी और उसमें दोस्तों सिविल की जो वेकेंसी थी 31,360 पद थे सिविल के और दोस्तों जो पीएसी की वेकेंसी थी उसमें 18,208 पदों पर वेकेंसी की गई थी पुल मिलाकर दोस्तों टोटल वेकेंसी थी 49,568 ठीक है यहीं पे दोस्तों मैं आपको किलियर कर दूँ इस बार जो आपकी वेकैंसी आईगी वो आईगी दोस्तों बामन हजार पिलस पदो पर ठीक है 52,000 प्लस बादों पर आएगी जिसमें दोस्तों आपके सिविल की जो पोश्ट होने वाली है वो पोश्ट होने वाली हैं दोस्तों 32,000 के सम्थिंग 32,000 प्लस बेकैंसी आपकी सिविल की मिलेगी और दोस्तों बागी P.H.C के बेकैंसी रहने वाली है यहीं पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ हुए इस वार जो बेकैंसी में एज ली गई थी उच्छास पानस़ पारसाट में 18 से 23 बड़स मांगी गई थी और फिमेल की 18 से 26 बड़स मांगी गई थी और मैं आपको बता दूँ दोस्तों हो सकता है 52,000 वाली बेकेंसी में भी एक या दो बर्स की छूट आपको देखने को मिल सकती है यहीं पर दोस्तों आपको यह बात भी क्लियर कर दूँ आपकी जो इलिजिविल्टी होती है इसमें 12 पास होना आपको जरूरी है मतलब दोस्तों आप अगर आपने 12 पास कर रखी है चाहिए वो किसी भी बोर्ट से हो इंडिया के दोस्तों आप सभी इसमें अपलाई कर सकते हैं इसमें कितनी परसेंट है उससे कोई मतलब नहीं होता लेकिन आपका बारमा पास होना जरूरी होता है चलिए दोस्तों आप बात करते हैं अपने इसी टोपिक पर किस कैटिगरी को कितनी बेकैंसियां मिली है उनचास 568 में और 52,000 में कितनी मिलने वाली हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप पो दीख रहा होगा जो सिविल की जो 31,360 वेकैंसि थी उसमें दोस्तों जनरल की 15,681 थी और S.C. की 65,85 थी S.T. की 627 थी और O.V.C. की 8,466 वेकैंसि थी लेकिन दोस्तों इस बार जो 52,000 वेकैंसि आईगी उसमें दोस्तों जनरल की जो वेकैंसि आईगी उसमें जनरल के दोस्तों 16,000 के सम्थिंग पोश्ट होंगी और SC के दोस्तों यहाँ पे 300-400 पोश्ट सभी कैटिगरी में बढ़ जाएंगी आप सभी को पता हैं दोस्तों 32,000 के सम्थिंग वेकैंसी आईगी तो इसी के अकोडिंग दोस्तों इन सभी में पोश्ट को इंक्रीज कर दिया जाएगा वहीं दोस्तों अगर हम P.H.C की बात करें तो P.H.C की दोस्तों पिछली वार जो जनरल की वेकैंसी थी 94 वेकैंसी थी पात करें तो यहां पर दोस्तों फिजिकल इजिवल्टी सेम प्रोसेसिंग वही रहे गी आपकी हाइट के बारे में बात करें तो 168 cm सभी मेल के लिए होती है ST को छोड़ कर General OBC, SC सभी को 168 cm की हाइट मांगी जाती है अगर आप ST से हैं तो आपकी जो हाइट मांगी जाएगी 160 मीटर होनी चाहिए Female की दोस्तों 152 cm General OBC और SC की लेकिन अगर ST की कोई female है तो 147 cm की उसकी हाइट मांगी जाएगी Chest दोस्तों सेम वही 79 से 84 और ST के लिए 77 से 82 cm तका Chest होना चाहिए इसमें दोस्तों आप सभी को 5 का फ्लाव जरूरी है और दोस्तों female के बारे में तो आप सभी को पता है Chest इनका नहीं मापा जाता है यहाँ पर अगर हम दोस्तों running की बात करें तो running की दोस्तों same processing वही चाहें कोई किसी भी category का mail है उसे 4800 मीटर की running सिर्फ 25 मिनट में करनी है और चाहें किसी भी category की female है उसे 2400 मीटर की running 14 मिनट में करनी होती है तो यह processing है दोस्तों जो 49568 में हुई और same processing दोस्तों आपको 22000 में देखने को मिलेगी तो दोस्तों आप अगर इसकी तयारी कर रहे है तो वो वीडियो तयारी कैसे करने देखेगा उसे देखकर अपनी तयारी को अच्छे से करिएगा और यहाँ पर दोस्तों इन सभी को ध्यान में रखके तब आप तयारी करना अगर आप तयारी करने है और आपके हाइट कम है तो दोस्तों कोई फायदा नहीं है अपनी तयारी करने का मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ आपकी जो यह बेकैंसी है आपको फरवरी से मार्च के बीच में देखने को मिल सकते है तो इसलिए दोस्तो आप सभी अपनी तयारी को अच्छे से करिएगा आपको जाद समय नहीं मिलेगा पेपर भी तुरंट इसका करवा लिया जाता है अगर इस बेकैंसे से समन्दित दोस्तो किसी भी तरीके का आपको कोई डाउट सो आपको किसी भी तरीके की कोई जानकारी चाहिए तो दोस्तो आप हमें कमेंट स्वोक्स में जरूर लिखें हम आपको रिप्लाई जरूर करेंगे और दोस्तो इस बेकेंसे समंदित कोई भी जानकारी आईगी वीडियो के माद्धम से दोस्तो आप सभी को बता दिया जाएगा इसलिए दोस्तो टोपर फोईनिक्स यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना विल्कुल न भूले और दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सेर जरूर करें साथ दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें जिससे दोस्तो यूपी पुलिसस समंदित सभी जानकारी आपको मिलती रहें चैनल दोस्तो मिलेंगे आपसे एकने वीडियो में एक नई जानकारी के साथ वीडियो देखने के लिए धन्यबाद जिससे दो उन्यबाद झाल झाल